बीत दिनी एबीपी सांजादे डिजिटल प्लाटफोर्म तो एक खबर पबलिश कीती गई सी, जोकि पंजाबी कलाकार एमिवेर्ख टे रंजीत भावा दे नाल जुडी होई सी खबर दे मुताबक गायक रंजीत बावा ने एमिवेर्क देनाल मुलाकात तोबाद एक तस्वीर शेर कीती सी दास मार्च ने एक खबर एवीपी सांजादे पोर्टल तो शेर कीती गई सी लेकिन कुछ शरार्टी अंसरा ने एवीपी सांजादी इस खबर देनाल छेड़ चाड़ करके उसनों तोड मरोड के पेश कीते है जो असल खबर देनालों कीते जादा वाइरल हो रहे है श्रारती अंसरा दे वलो इस खबर दे नाल छेड़ छड़ करके लिख्या गया है कि पंजाबी गायक रंजीत बावा ते एमिवेरक ने वारिस पंजाब दे मुखी अमरित पाल सिंग खाल सादा समर्थन कीता है जो की सरा सर चूट खबर है ते एबीपी सांजा दे नाम ते इ प् apprendre करनवालंगी असी सक्त निन्दा कर द्यां एस खबर नूँ एबीपी सांजा दे प्लाटफों म तो पक्रप्लीश नहीं कीता गया इस खबर दी असल सच्चाइगी आउस संद खानने इस तस्वीर रही दास मार्च नूँ एबीपी सांजा दे प्लाटफों म तो शेर कि ती गई असल खबर सी कि एमी विरक ते रंजीत बावा इकठे आए नजर जो कि किसे नवे परजेक्ट दी त्यारी कार रहे ने जद की कुझ शरारती अंसरां देवलों एबीपी सांजा दी इस खबर दनाल छेड़ छड़ करके लिख्या गया है कि रंजीत बावा ते एमी विरक दी फैंस नू अपील सां नू प्यार करन वाले सारे लोग पाई अमरित पाल सिंग दा साथ जरूर देन इस चूठी खबर दे वाइरल हों तो बाल पंजाबी कलाका रंजीत बावा ते एमी विरक ने तिखी प्रती की रहा दिती है रंजीत बावा ने अपने ट्विटर हैंडल ते लिखे है फेक खबरा फोटोशोप कारके लाउन वाले ओ थोड़ी समझदारी करो इस नाल कलाकार दी इमेज खराब हों दी है असी रिपोर्ट कर रहे हैं साधे ना ते चूठिया खबरा बनाऊन वाले या दे खिलाफ दूजे पासे गायक अमी विरक ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी दे उपर के आए चूठिया खबरा ना फलाओ क्यों नहीं सोखदा सा लेंड दिन दे यार तुसी इस सब दे पिछे जिस किसे दा भी हाथ है असी उस दे खिलाफ लीगल एक्शन लेंज आ रहे हैं सो दर्श का ते पाटका नूँ बेंती है कि इस चूठिय खबर नूँ शियर ना कीता जावे ओथे इश्रारती अंसरा ते पेज़ा वाले ने चेताव नहीं है कि एबीपी सांजा दा लोगो वर्त के अजहिया चूठिया खबरा फैलाउन वाले दे खिलाख कारवाई करवाई जावेगी खबर दी असल सचाई या ते पुष्टी दे लई तुसी एबीपी सांजा दे वैरिफाइड सोचिल मीडिया प्लाटफोर्म से उपर विजित चरूर करो सो देश दुनिया दिया ताजा तरीन असल ते सचिया खबरा दे लई तुसी वेखते रो एबीपी सांजा